नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्टड़ी 91 परिवार में बहुत बहुत श्वागत है और जितने बच्चे जुड़ चुके हैं सभी को एक बार गुड़ा अप्टरनून जै हिंद और बंदे मातरम तो चलिए दोस्तों जल्दी से आप सभी लोग जुड़ जाएए और सुरवात करते हैं आग के सेशन की रोज की तरह और देखते हैं कि आज हमारे सामने किस-किस प्रकार के कोशन पूछते हैं तो दोस्तों मैं आज बता दूँ कि आप लोगों को जो है कि इस समय एकजाम से आप लोगों का प्रोसेस में हैं और उसी प्रोसेस को लेकर हम लोगों को आगे बढ़ना है और उसी तरीके से हम लोग एक किकर के आगे बढ़ते चलेंगे और देखते हैं कि किस-किस प्रकार के questions हम से यहाँ पर पूछने को बनता है तो दोस्तों आप लोगों का exam चल रहा है और exam को लेकर आप लोगों ने exam दिया होगा एक मोटा मोटा idea लगा होगा कि क्या वाकई में हमने जो पढ़ा जो practice की क्या उसे कुछ फायदा हुआ है कि नहीं हुआ है एक दिन हम इस पर भिशेश चर्चा करेंगे और आपसे बात करेंगे कि वाकई में हम लोगों को जो है कितना फायदा यहाँ से पढ़कर मिला है तो आइए देखते हैं आग के questions हों को और जिन बच्चों का आगे exam है वो लोग continue करते रहें और इसके बाद बहुत जल्द इस process करें लोग जो है चेंज करके आगे बढ़ने वाले है ठीके तो आइए देखते हैं कि हमारे सामने किस-किस प्रकार की question पूशता है तो यहाँ देख सकते हैं कि हिंदी का है यूपी टेट का, सूपर टेट का, यूपी पुलिस का, PCS का, एडिशिन नट का, फश्ट पेपर जो बेचे जिस study 91 के द्वारा आप लोगों को provide किये गए है उनकी कुछ information है यहाँ पर तो आईए देखते हैं question number पहला यहाँ पर क्या है question number यहाँ पर कह रहा है कि उस समुच्चे का chain करें जिसमें संख्याओं के बीच वही संबंद है जो समंद दिएगे समुच्चे की संख्याओं के बीच होता है तो आपको इस समुच्चे को समझना होगा तो इस समुच्चे को समझेंगे 6-36-2 तो 6 के square में 2 के square अगर घटा देंगे तो हो सकता है कि यहाँ पर हमको answer मिल जाए एक चोटा सा प्रशन है और आसा करता हूँ कि आप लोग जो है इसको असानी से यहाँ पर कर पाएंगे कोई दिक्कत बाली बात नहीं है तो जल्दी से बताईए क्या आएगा इस प्रशन का सही answer तो दोस्तों यहाँ पर अगर ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पर अगर 6 के square 36 और 36 में अगर 4 घटा दे तो 13 के square 69 तो इस प्रकार से यहाँ पर answer आने के chances नहीं है तो इसी प्रकार से हम लोगों को जो है आगे बढ़ना है और कुछ सोच लीजिए अगर इससे नहीं और नहीं हो रहा तो और भी हम यहाँ पर कुछ कर सकते हैं तो जैसे माल लीजिए अगर हम को 6 लाना है तो अगर 2 में 2 का गुड़ा करा दे तो नहीं हो गया की नहीं 5 सोच जाओ और आगर अगर 4 जोड़ दे जी तो कि तो ज़िए अगर 32 यहां पर 22 वीड़ेगा और इस के परकार से हम को यह बैसे नहीं हं आंगर कर ना थी परकार से हम को स्वोड़ा कर ऐंग tutto यहां पर हमें 6 में दो जोड़ना है लुए ऊट्राइब हमें तो ब antiqu करा देंगी तो यही काम घौ आठ में ढर्ली कि तो कि अगर आठ्क में हम ढूर्च गुड़ा थे पहले कमें दू में हम धूर कर तो बीस और वीस में अगर चार कगुड़ा करा दे तो विश यो को कितना हो जाएगा असी यहां पर असी आना चाहिए तो इसका जो आंशर होगा तीसरा वाला ध्यान से समझना इस प्रोसेस को यहां पर क्या किया गया है पहरे संख्या में दो का गोड़ा करा के दो जोड़ा गया, छे आया, फिर छे में जो है, जब जो दूसरी संख्या में दो जोड़कर, आठ में छे, दो जोड़कर चार का गोड़ा करा दिया, 32 आया, यहाँ पर भी वही प्रोसेस किया, तो यहाँ पर जो इसका आंसर आएगा ही हो जाएगा हुए बहुल है निकों को सम्हश्ठ कर नमबर 3 को दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा कखा कि दिये गए समी कऴो संत्रुइख करने के लिए किंदो गरती चिम्पून और संख्यान को आपस में बदलना होगा कोशन नमबर तीसरे को ध्यान से बताएगा करा कि दिये गए समीकर्ण को संतुलित करने के लिए किन दो गरती चिन्हों और संख्याओं को आपस में बदलना होगा तो बताएगा कि कोशन नमबर तीसरे का सही अंसर क्या होगा इसमें से किन दो प्रासर्स को आपसे बदलना पड़ेगा यह हमको सोचना है बताएगे इस प्रशन का सही अंसर क्या हो जाएगा कोशन नमबर तीसरे का सही अंसर बता दीजिए शभी लोग तो दोस्तों यहाँ पर 14 18 प्लस और माइनस तो यहाँ पर दोस्तों अगर ध्यांच देखें अगर यहाँ पर 18 आजाएगा तो डिवाइड हो जाएगा तो यहाँ पर हम सेकेंड वाले को लेते हैं यहाँ पर 14 और 18 को चेंज करेंगे तो यहाँ पर 16 यहां पर गुडे यहाँ पर प्लस और गुड़ा को चेंज करना है तो गुड़े की जगह प्लस और 18 और तो 18 की जगह क्या जाएगा 14 आपर इसके बाद यहां पर प्लस आएगा 2 यहां रख लिया यहां पर क्या हो जाए गाया झारी के नो जाएगा 18 divide 3 और बेराबर किसे हो जाएगा ? 38 तो इस समीकड को पहले हमें change करना था घृषण और 18 के साथ में प्लस और गुया को भी change करना था तो सबसे पहले हम divide करेंगे 3 चंग कितना हो जाएगा ? 18 हो जाएगा तो यहांपर 16 और प्лейश 14 कितना हो जाएगा ? तो 38 बराबर 38 तो यह समीकड क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, तो question number 3 का जो answer आएगा second बाला, और अगर आपने तीसरे का second बाला answer किया है, तो यह प्रशन आपका निशन्देह क्या करेगा, सही हो जाएगा, आसा करता हूँ दोस्तों कि question number 3 आप लोगों ने बढ़ी हैं से क कर दिया हुआगा, complete कर लिया होगा, तो शमीकड को में इककल करना था, यहाँ पर कौन संख्याओं को और कौन चिन्नों को चेंज कर दिया जाए, और जब ऐसे प्रस्ण आते हैं, तो सदों आपके लिए challenging question होता है, क्योंकि यहाँ पर time taking question होता है, क्योंकि आपको idea नहीं हो question number 4 में, तो question number 4 को ध्यान से पढ़िएगा और बताईएगा, तो कह रहा है कि एक कागज को मोड़ा और काटा गया है, जैसा है कि नीचे दीगी आकरतियों में दरसाया गया है, यह कागज खोले जाने पर कैसा दिखाई देगा, यह आपको बताना है, तो question number 4 को ध्यान से दे दो सरकल आपके आने चाहिए, तो आपको ध्यान से देखना है कि यह कैसा दिखाई देगा, एक में, दो में, तीन में, यह चार में, दोस्तों यह जो सरकल है, तो यहाँ पर भी बनेगा, अब यह इस्टार सब जगहा बनेगा, यह तीन इस्टार यहाँ पर है, एक इस्टा तो यहां पर ऐसा था तो एक ही पॉइंट से हमको आंसर मिल जा रहा था हमको दूसरे पॉइंट की और जाने की और कोई आ सकता नहीं थी आसानी से आप ऐसे प्रिश्णों के आंसर को कर सकते हैं और सारे की सारे प्रिश्ण आपके एक्जाम में पूछे हुए हैं यह आपको द्धान देना कोई भी प्रेशन आपका जीतना भी अपटों के प्राइए सब प्रीवियस यहर को लेकर टारगट को लेकर हम लोग चल रहे हैं गरा कि अच्छरों की इस समों का चेन करें जिसमें अच्छर संकला में रिक्तित्तानों पर क्रमी कॉर्प से भरे जाने पर संख् तो इस रंखला को पूरा कर दिये और बताई कि इस प्रश्ण का सही अंसर क्या हो जाएगा आहां से 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, यह बनेगा ईकष्ट सही है तो यहां पर कुछ तो मिश्टैक होई है क्योंकि अगर इसको गवर खूँएंगे ति यह पर यहाँ पर यह प्र उसके बाद इस के एफ और फिर इसारी यह पर इसके बाद प्रकेर है यह तो इस है और इसका लेटर यहां पर E E F है यहां पर G है तो यहां पर हम इसको E G G कर सकते हैं तो यहां पर इसको जब E G G कर सकते हैं तो उसी प्रकार से अंसर में जाएगा तो इसमें अगर ध्यान चे देखें तो यहांपर EFG आएगा क्या आएगा EFG, यह उस प्रकार की सरीज नहीं जारही है जैसे हम लोग सोच रहे हैं तो यहांपर देखो EFG किया, हमने यहांपर EFG किया तीन का, फिर E को क्या कर दिया, रिपीट कर दिया फिर यहाँ पर E को दो बार कर दिया, E F G G कर दिया, अब यहाँ पर E को दो बार क्या कर दिया, रिपीट कर दिया, तो E को जब दो बार रिकीट कर दिया, तो यहाँ पर E E और फिर यहाँ पर F F G G कर दिया, यहाँ से पार्टीशन कर दिया, अब इसके बाद E को तीन बार रि यह concept था तो यहाँ पर पहले हमने F को रखा फिर यहाँ पर हमने F को रखा फिर F को रखा फिर F को रखा फिर F को रखा फिर F को रखा अब देखो F E E F F तो F, E, E, F, F कहा हैं, option number first में, बहुत ही शांदार सीरीश था, ये सीरीश क्या कर रही थी, पहले E, F, G से शुरुआत किया, फिर E को डबल किया, F को डबल किया, G को डबल किया, फिर E को त्रिपल किया, F को त्रिपल किया और G को त्रिपल किया, तो इस प्रकार से हमारी सीरी इसे हिंदी की study 91 के द्वारा जो आप लोगों को प्रवाइड की गई है उसमें से हिंदी की है वीडियो की है pet की है पैट की है रो ए रो की है और लेखपाल की है जो books study 91 के द्वारा प्रवाइड की गई है इसमें दोस्तों आप ध्यान सकते हैं कि यह नंबर है अगर ज़्यादा इंफार्मिशन चीए तो आप इस नंबर पर कॉल करके अपनी पूरी डिटेल यहाँ पर ले सकते हैं आई चलते हैं कोशन नंबर 6 में तो कोशन नंबर 6 को ध्यान से पढ़िएगा और बताईगा कि क्या बोल रहा है कोशन नंबर 6 कह रहा है कि सभी दर्वाजे सिच्चक हैं और सभी सिच्चक प्याले हैं तो आपके यहाँ पर दो कतने और चार निसकर्स हैं, तो पहले इस डियाग्राम को बनाना पड़ेगा, और जब तक डियाग्राम नहीं बनाएंगे, तक तक प्रश्ण नहीं होगा, उसने का कि सभी दर्वाजे सिच्छक हैं, और सभी सिच्छक प्याले हैं, तो एक डियाग् दोगलंगे प्यालए के अंतरगत आएगे दरबाजे हैं से 강ई हैं सब्याग्हे दरबाजे ऐसे रागल ड्वाजे शिट्छक हैं सिछ्छक ड्रबाजे रहा हैं और दूसरा और चोथा निशिटरे अबूर तीसरे में केवाल nis kar second और fourth अनुसराँ करता है और अगर आपने second और fourth का Privacy कोरत का यहां पर answer किया होगा तो फ्रस्चन सी होगा और अगर अगर ऐसे प्रस्चनम गलत करके exam में आते हैं तो पिस의lection भानचीत हो जाओगे यह बात आप फलक के विप्रीत फलक पर कितने बिंदू होंगे मलग आपका एक प्रकार के डाइश दिया है प्रसारित पांसा जिसको ओपन डाइश के कोशन्स है यहां पर दो का विप्रीत पूछा है जिसे यहां पर तीन बिंदू है तो यहां तीन अपोजिट होता है तो पांच का पोजिट क्या हो जाएगा चार हो जाएगा यहां पांच का पोजिट चार आएगा तीन का पोजिट क्या हो जाएगा छे हो जाएगा एक सता छोणेंगे तो दो का पोजित इस सता को छोड़ेंगे तो यह वाली यहाँ पर है दो का विप्रीत क्या हो जाएगा एक यहाँ पर उसने कहा तो दो बिंदु दरसार है फलक के विप्रीत फलक पर तो दो के विप्रीत फलक पर एक आएगा और एक कहा है अप्सा नमबर तीसरे में अगर तीसरा आप लोगों ने अंसर किया है तो यह प्रशन शित रूप से आपका सही हो जाएगा तो साथ में का तीसरा वाला मलब दो के आप उजीर सर्थपस पर एक बिंदू आएगा और जिन बच्चों ने एक बिंदू या तीसरा आपसन दिया है उन सभी बच्चों का यह प्रशन दोस्तों क्या करेगा सही हो जाएगा आसा करता हूँ कि आप लोगों को ऐसे प्रशन करने में यह ऐसे प्रशन होते हैं कि within second में without pen and paper के आप लोग इनका solution निकाल सकते हो और कम समय में क्योंकि समय का बहुत बड़ा आप लोगों को problem होता है question number 8 में आईगा question number 8 कह रहा है कि एक निशीत कूडभासा में music को 60 और tune को 56 लिखा जाता है तो lyric को क्या लिखा जाएगा यह आपको बताना है तो बताईगा कि इस प्रशन का सही answer क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कुछ खास नहीं करना है music में 60 कैसे लाए जाएगा क्या इन अच्छनों की place value को जोड़ा जाएगा कि गुड़ा करा जाएगा कि क्या किया जाएगा पहले हम इसको देखना पड़ेगा तो दोस्तों यहाँ पर म, U, S, I, C लिखा है तो पहले हम अच्छनों की place value को जोड़ कर देखते हैं M की place value 13 है U की place value 21 है S की place value 19 है I की place value 9 है और C की place value कितनी है 3 है अब इसको आपको लेकर चलना है तो दोस्तों अब इसको आप जोड लीजिए इसको जोडने के बार देखे कि इसका युगफल कितना मिल रहा है तो 9-3 कितना हो गया 12 9-3 कितना हो गया 12 हो गया ठीक है अब इसको जोड़ेंगे तो तीन और एक कितना हो जाएगा तीन और एक चार दो और एक तीन 34 और 34 हो गया और प्लस कितना है 19 अब इनको सबको जोड़ लीजे अब इनको सबको जोड़ेंगे तो 9, 4, 13 तो यहाँ पर कितना हैगा 9, 4, 13 और 2 कितना हैगा 15 अब इसके ब अच्छों की संख्या कितने हैं 5 तेहां पर 1,2,3,4,5 तेहां 5 घटा देंगे तो कितना मिल जाएगा 60 मिल जाएगा बोलो बात समझ में आई कि नहीं अच्छों की प्लेस बैलू को जोड़कर अच्छों की संख्या को माइनस करेंगे तो आसानी से अंसर मिल जाएगा यह ट्यून में करना है हम सिधे लिरिक में करते हैं क्योंकि हमको इसका अंसर चाहिए होता है तो L की प्लेस बैलू कितनी है 12, Y की प्लेस बैलू कितनी है 25 ध् पर जोड़ेंगें तो 12 और 183 हो जाएगा आपक्र flies झूरा को पूरें यहां सिया तक तो कितना हो जाएगा प्लस पांच और 27 336 अंशटी seven or 67 और एक दो तीन चार पाफ यहां पर सर्शक में 5 घटा देंगे तिहां 62 अंसर के रूप में मिलेगा और 62 कहा है आपसा नंबर 4 में तो 8 में का जो आंसर आएगा चोथा 62 और जिन बच्चों ने 62 अंसर किया होगा उन बच्चों का प्रस्ण सही होगा प्रस्ण काफी ठीक ठाक था तो अगर आपने दिमाग लगाया होगा तो आपको इतना भी मतलब तफ कोशन नहीं था कि हम नहीं कर सकते थे थोड़ा सा जो बच्चा महिनत कर रहा है इस सब्सक्राइब कर सकता है तो कॉश्ण नम्बर आठे जो आंसर होगा चॉथा आँड का चॉथा बाला आए बरते हैं नेस्ट कोशन में कोशह नंबर 9 को दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा और बताइगा कि इस प्रस्टका सही अंसर क्या हो जाएगा कि यहांपर नहोंлан यहां पर 121 से तो नो कितना जो टेह ट้रो, 11 और 11ौहर थीस आसानी शीर मिलेगा ज्यक्तित difu efek कि जानों ऐगर हम 200 ग में आगर हम ultra टो टो मिले है इसे प्रकार से साथ में नहीं यहांओ नहीं और 9 जो गस्पार कितना हो गया 41 और 81 जो गए आएगा 81 आएगा और जिन बच्चों नो का आंसर 81 दिया है उन सभी बच्चों का प्रस्ण क्या करेगा सही हो जाएगा ठीक है ना तो कोशन नो का जो आंसर आएगा तीसरा वाला 81 आसा करता हूँ कि प्रस्ण यह आप रोगों को समझ में आगया होगा बहुत ही छोटा सा सांदार प्रस्ण ता और ऐसे प्रस्ण अगर हम गलत करके आएगे तो फिर बच्चों आपको प्राब्लम हो जाएगी आई कोशन नमबर 10 को ध्यान से देखेगा और बताएगा कि कोशन नमबर 10 का सही अंसर आप सब लोगों के एकॉर्डिंग क्या जाएगा कि इंटेक्स यहाँ पर इंटेक्स को लिख रहा है आई ई आई एंटी एक्स तो करा इसमाल को क्या लिखा जाएगा यह आपको बताना है तो बताएगा कि इस प्रशन का सही अंसर क्या होगा अब दोस्तों यहाँ पर इंटेक्स की अगर बात करें तो अगर इंटेक्स में ऐसा क्या किया जाए कि E, I, N, T, X हो जाए दोस्तों अगर ध्यान से देखें तो वही अच्छा यहाँ पर रखे गए हैं अगर आप लोग पकड़ पा रहे हो लेकिन अच्छों को वन माला की करम में ब्योस्तित कर दिया है जैसे मालो यहाँ पर लिखा है I, यहाँ पर लिखा है N, फिर यहाँ पर T, फिर यहाँ पर E, और फिर X ठीके तो वन माला करम में सबसे पहले कौन आएगा E की बाद I आएगा, I की बाद N आएगा, N के बाद T आएगा T के बाद X आएगा, भोलो इसको वन माला करम में ब्योस्तित करेंगे, तो Eintx, Eintx, BOLOओ हुआ कि नहीं हुआ, तो मतलब इसको वन माला के करम में 24 करना था, तो इसको भी हमें वन माला करम में 24 करेंगे, तो सबसे पहले ए आएगा, अब ए спокой murder यहां पर क्या दिख रहा है L तो L दो बार लिक लीजिए दो बार हैं इसके बाद M आएगा और फिर क्या आएगा S आएगा तो A L L M S तो A L L M S और यह कहां जाएगा आपसे नंबर 4 में बोलो अच्छों को वन माला के क्रम में ब्योस्थित करना था इनको वन माला के क्रम में ब्योस्थित करेंगे और ब्योस्थित करने के बाद जो हमारा अच्छा निकल कर आएगा वह हमारे इस प्रशन का अच्छा होगा उसने का था कि उस बिकल्प का चेंड करें जो तीसरे अच्छर समूँ से वही समंद है जो समंद दूसरे अच्छर समूँ का पहले अच्छर से तो दूसरे अच्छर समूँ का पहले अच्छर से जो रिलेशन था वह रिलेशन इसमें अपलाई कर दिया तो हमको आंसर आसानी से क्या क्या मिल गया तो दस्वे का जो अंसर आएगा वो चोथा वाला आएगा आईए देखते हैं नेस्ट कोशन तो नेस्ट कोशन हमसे क्या बोल रहा है तो आगे बढ़ने से पहले आप सब जानते हैं कि हाँ वीडियो ग्राम विकास अधिकारी और ग्राम पंचायत अधिकारी का आपका जो बैच है और आपका प्रारंभ हो चुका है अगर आप लोग इस बैच के साथ जुनना चाहते हैं तो मातर 12.99 रुपए में आप इस बैच के साथ सभी लोग दुर सकते हैं कोशन नमबर 11 में आईएगा और कोशन नमबर 11 करा है कि उस विकल्प आकरित का चेन करें जो निम लिखी स्रंखला में अगले अस्थान पर आएगी तो इस आकरित को ध्यान से समझे और बताईए कि इसका सही अंसर क्या होगा बता भई बहुत ही छोटा सा प्रशने दोस्तों निशकस को देखा जाये जैन से तो यह जो च्छाएंगी भग है यह पहले दक्छिरावर्धिशा में और इसके बाद अगर इसको देखें तो यह जब एक खंड इधर गया दक्षिरा वर्दिशा में और इसके बाद एक और दो सीधे वापस आगया फिर यहां से क्या किया एक और दो सीधे क्या किया वापस आगया तो यहां से आप देख सकते हैं तो यहां से एक और दो क्या किया सीधे वापस आगया अब इसके बाद फिर से ए यहां पर इस में ऐसा है नियो इसमेंसा है नहीं है तो ऊसल्व महां। आ यहां पीछ हैं तहके sustainability सिर्म उनमेंगा, यहां पर केुछ के ऊच्छे का तो यहाँ पर आएगा consider 3 अगर आपने 12 का तीसरा वाला आंसर किया है ऍधैंट प्रिश्श्न आपका सही हो जाएगा, समझ में आगई बात कि नहीं क्या कर रहा है, इसमें, आसानी से हमने पकड़ लिया, इसको कोई दिक्कत बाली बात नहीं थी, आई बरते हैं, नेस्ट कोशन में, कोशन नमबर 12 बोल रहा है, कि दी गई आकरती में कितने त्रिभूज हैं, तो दी गई आकरती में कितने त्रिभूज हैं, तो चलिए इस अभी लोग काउंट करिए और बताइए, कि यहाँ पर टोटल कितने त्रिभूज बनेंगे, तो त्रिभूजों की शंख्या हमें काउंट करके बतानी घवराना नहीं है, आठ बनेंगे, तेरा बनेंगे, बारा बनेंगे, यहां फिर 10 बनेंगे, तो अगर घवरा जाएंगे, तो फिर आंसर नहीं मिलेगा, देखें कि यहां पर ट्रेंगल की शंख्या कितनी बन रही है, बस आपको उतने में ही दिमाग लगाना है, और ज्यादा दिमाग लगाने किया हो सकता है, यहां पर नहीं आसानी से आपको आं एक यह बनेगा, एक यह बनेगा, एक यह बनेगा, एक यह बनेगा, तीन, एक चार, एक पांच, एक साथ, एक आठ और एक नौ, कुछ इस्टा तो नहीं हो गया, यह ट्रेंगल नहीं है, यह हमने गलत कर दिया, देखो, एक ट्रेंगल यह है, पूरा, एक ट्रेंगल यह तो यहाँ पर göra देखना थे लिगा यहाँ से तीन इक और अपकी यहां से कोई अपके निर्मान नहीं हो रहा तो finally यहाँ आठ ट्रिंगल बनेंगे, डायग्राम देखने में टफ लग रहा है, लेकिन अगर ध्यान से उसको देखेंगे, तिहां पर बहुत ज़्यादा ट्रिंगल नहीं बन रहे हैं, और आसानी से हम उसको क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, आईए बरते हैं, नेश्ट कोशन में, कोशन नमबर 13 का सही अंसर, आप सब लोगों के एकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, अब रिकॉर्ड को इतना लिखा जाता है, तो देखते हैं कितने बच्चे इसका अंसर कर पाते हैं, पहले इस स्रीज को आपको समझना पड़ेगा, और जब तक इस स्रीज को नहीं है, आर का विपरित आई है, पी का पोजिट के है, और पी का पोजिट के है, और एक का पोजिट क्या है, जड़ है, मतलब यहां पर यहां पर फिर पीर यह तो रिपीट हो गया है, यह तो फिर यहां पर एक कम कर दिया है, दो में से एक काम करेगा, यहां पर हम करेंगे, तो WHExMzil तो V ओलाओ एसा कोई आप संहीं नहीं, बताओ क्या करें ऐसा कोई आप संहीं ओरेंज ओरेंज नहीं, यहाँ पर ओरेंज ऐन compliant ओरेंज लिखते हैं, फिर बनाते हैं तो G का T होगा, यहाँ पrière T लिखते हैं G का क्या होगा, T होगा, अब TVT which do है ठीक ही यहां पर एक पिए स्त्रा हुआ यह आपको पहले बता चुका हूं कि एक यहां पर इस्ट्रा है तो व्य टीम जर तो व्य टीम कर दखांग यह कहां जाएगा तीसरे यहां पर और रेंज लिखा था और और एरंज घआज àittle पर C जो लिखा था वो मिस्टेक से लिखा हुआ था तो O, R, N, G, E आएगा ठीक है तो यहां पर G का विप्रित क्या होगा T तो V, T, M, Z, I, L तो V, T, M, Z, I, L तो V, T, M, Z, I, L तो यहां पर 13 का जो आंसर होगा 30 रवाला हो जाएगा आई परते हैं नेश्ट कोशन में कोशन नमर 14 में करा कि उस विकल्ब का चेंड करें जिसमें सब्दों के बीच वही संबंद है जो संबंद दिये गए सब्दों के सब समगरी का पार्ट है तो बताई कोशन नमर 14 का सही अंसर क्या आएगा मुझे आसा है कि अब तक आंसर आप लोगों को जो है मिल चुका होगा जिस प्रकार कुर्सी फानीचर का पार्ट होता है उसी प्रकार लिखने का कागज जो होता है लेखन समगरी के अंतरगत आएगा तो चौधा का जो आंचर होगा चौधा बाला ये एनलाजी का कोशन होता है और एनलाजी की स्रीज मैंने सुबा आप लोगों को एक दिन अभी हाल पिलाल में कराई थी कोशन नमर 15 में आईए कि दियेगे समीकण को संतुलित करने के लिए किन दो गर्ती चिन्नों को अपस में बदलना होगा तो कोशन नमर 15 को बताईगा किन दो गर्ती चिन्नों को अपस में बदल दें कि ये समीकण आपका सही हो जाए तो बताईएगा कि इस प्रश्न का सही अंसर क्या हो जाएगा किन दो गर्ती चिन्नों को अपसे बदल दिया जाए यहां पर 48 से डिवाइड है तो गुड़े की जगा का डिवाइड ले आए तो काम बन जाएगा तो पहला वाला तो यहां पर डिवाइड की जगा गुड़े 6 आएगा प्लस कितना है 9 और माइनस 48 डिवाइड 8 हो जाएगा और बराबर कितना लाना है 27 लाना है 8 चंग कितना होता है 48 होता है क्योंग क्योंकि 48 आठ से डिवाइड था तो अगर हम यहां पर गुड़े की जगह डिवाइड करते तो बात बंती वही हमने दिमाग लगाया और यहां पर इसको अपलाई किया तो आंसर हमको असानी से क्या किया दोस्तों मिल गया ठीक है तो चलिए question number 15 हमने complete कर लिया यहां देख सकते हैं कि यहां पर नितिन सर के द्वारा जो हैं डिटर्न ईबुक्स आप लोगों को प्रवाइड किये गए हैं उसमें से हिस्ट्री के दोस्तों आपके तीनों पार्ट ईबुक्स के रोप में और बायलोजी का इसके साथ में समान हिंदी इंडियन जाकरफी और भा रूबु होंगा आज थोड़ा सा नेटवर्क इसूख होने के कारण में आप लोगों के साथ रूबु नहीं हो पाया इस वज़े से क्लास को आप लोगों की सुर्प में इस फार्मेंट में प्रवाइड कराना पाया और थोड़ा सा लेड़ क्लास पहुचिए इसके लिए हम आप राती हैं मिलते हैं आप सभी से नेट क्लास में थांक्यू सभी को सभी बच्चों के एक बार फिर से गुड़ा प्रणून जैहिं बंदे मात्रम